हाय फ्रेंड्स, आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com/hinditechtuts type करके यहाँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करोगे तो हर दिन मैं जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट्स लाता हूँ ना, वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में देखिए मैं आपको एक 3D launcher के बारे में बताता हूँ, ठीक है। तो देखिए बहुत अच्छा सा launcher है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। देखिए मैं यहाँ वो मेनू पर जा चुका हूँ। जाने के बाद देखिए इसको खोल रहा हूँ ना, तो देखिए मेरे पास इस तरह का एक 3D इफेक्ट आ रहा है। यानी आप अपने जो इंस्टॉल्ड ऐप्स है ना, उसको देखिए आप किस तरह अरेंज कर सकते हो, 3D में अरेंज कर सकते हो। और भी आपको बहुत सारे ऑप्शन है। उससे पहले देखिए मैं आपको और भी यहाँ दिखाता हूँ। यहाँ पहले मैं ओपन करते ही देखिए यहाँ मेरा एक वेडजेट आ चुका है, ठीक है। आप इस तरह के वेडजेट्स को भी डाउनलोड करके लगा सकते हो। यहाँ टाइम दिखा रहा है और ऊपर यहाँ देखिए सूरज दिखा रहा है, क्योंकि मैं आफ्टरनून बना रहा हूँ। अगर ये रात में होता तो यहाँ मून दिखाता, ठीक है। मेरा प्लेस दिखा रहा है। और भी इस पर देखिए अलार्म कितने इजी से सेट कर सकते हो। यहाँ आपको डॉट दिख रहा है ना, ये बेल का सिंबल, उसको टैप करिए। उसको टैप करते ही देखिए आपके पास इस तरह का एक ऑप्शन खुल जाएगा। आप जिस दिन अलार्म लगाना चाहते हो उस दिन अलार्म लगा सकते हो। जैसे देखिए यहाँ फ्राइडे के दिन देखिए कौन से टाइम पर देखिए नीचे को इस, इस तरह घुमा सकते हो, ठीक है। मैं भी यहाँ नीचे 12 बजे या 2 बजे, जितने बजे चाहे उतने बजे आप इस तरह इसको सेट कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ देखिए इसको ये ऊपर वाले को भी सेट करता हूँ, कितने मिनट कितने सेकंड्स पर आपको आप उठना चाहते हो। सेट करने के बाद ये बीच में का जो सिंबल है ना, इसको टैप करते ही देखिए ऑटोमेटिक उस टाइम पर अलार्म सेट हो जाएगा, ठीक है। दोबारा से इसको ही प्रेस कर दीजिए, अलार्म ऑफ हो जाएगा। बहुत आसानी से आप अलार्म लगा सकते हो। और देखिए आपको यहाँ डॉक्स है, यानी नीचे का जो ऑप्शंस होते हैं ना यहाँ इस तरह के, आप इसको किस तरह रखना चाहते हो, ठीक है। इस तरह स्लाइड करके रखना चाहते हो, छोटे लगाना चाहते हो, आइकन्स बड़ा लगाना चाहते हो, लगा सकते हो। और इफेक्ट्स है देखिए, ठीक है, बहुत सारे इफेक्ट्स है। जैसे आप इसको स्लाइड करने पर ये किस तरह जाना चाहिए और किस तरह आना चाहिए ये भी लगा सकते हो। स्विंग लगा सकते हो, ठीक है। इस तरह स्विंग लगाते हो तो ये स्विंग होकर आ जाएगा, ठीक है। बॉर्डर से, बॉर्डर से जाना चाहिए तो बॉर्डर से जाएगा। रैंडम लगाना चाहते हो तो रैंडम लगा सकते हो, ठीक है। तो आप जो चाहे इफेक्ट उसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और देखिए आप हाइड करना चाहते हो किसी ऐप को, तो देखिए बीच में के थ्री डॉट्स है ना, इसको टैप करिए। टैप करने के बाद यहाँ आपको सेटिंग्स दिख रहे हैं ना, इस पर जाइए। इस पर जाने के बाद देखिए नीचे इफेक्ट्स दिख रहे हैं, पहले इफेक्ट्स पर जाइए। इफेक्ट्स पर जाने के बाद आपको देखिए तरह तरह के इफेक्ट्स यहाँ बहुत अच्छे अच्छे इफेक्ट्स देखने के लिए मिल रहे हैं, जैसे ग्लोब के, क्यूब के, ठीक है। आप इसको स्लाइड करिए और देखिए आप इस तरह राउंड भी इसको घुमा कर ला सकते हो, ठीक है। और बहुत आपको देखिए अच्छे अच्छे इफेक्ट्स देखने के लिए मिलेंगे इस पर, ठीक है। और देखिए आप किसी को ये ऐप्स को सारों को सॉर्ट करना चाहते हो, यानी अल्फ़ाबेट आर्डर में, या आप जो कुछ भी रिसेंट बहुत ज़्यादा ओपन करते हो उसके आर्डर में, तो देखिए यहाँ सॉर्ट का ऑप्शन मिलता है। इस पर जाकर अगर आप ए टू जेड लगाओगे ना तो ये सारे जो आइकॉन्स है ना, एम के पूरे एक जगह आ जाएंगे, इसके पूरे एक जगह आ जाएंगे, इस तरह आ जाएंगे। और देखिए आप अर्लीएस्ट इंस्टॉल्ड, यानी जो कोई भी आप पहले इंस्टॉल किए थे ना, वो सारे आपको यहाँ दिख जाएंगे। और देखिए इसको प्रेस करोगे तो लेटेस्ट इंस्टॉल पूरे इस तरह दिख, दिख जाएंगे। और देखिए आपको ये है ना, इसको प्रेस करोगे तो आप जो कुछ भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो ना वो सारे एक जगह आ जाएंगे, ठीक है, इस तरह कर सकते हो। और एक अच्छा ऑप्शन देखिए हाइड करना, इसको प्रेस करोगे आप देखिए जो कोई भी आइकन को टैप करोगे ना वो सारे हाइड होते जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह आप किसी ऐप को छुपाना चाहते हो तो इस तरह आसानी से छुपा सकते हो। देखिए मैं बैक आ जाता हूँ तो वो सारे आइकन्स आपको यहाँ नहीं दिखाई देंगे। दोबारा से देखने के लिए देखिए इसको ही टैप करिए हाइड को, जो जो कोई भी दोबारा से अनहाइड करना चाहते हो उस आइकन को टैप करोगे तो दोबारा से वो अनहाइड हो जाएंगे, ठीक है। और मल्टीपल चॉइस यानी फोल्डर बना सकते हो, एक जैसे फोल्डर, जैसे देखिए मैं यहाँ प्ले मूवीज़ और यूट्यूब का ये सब एक जगह रखना चाहता हूँ तो इन सबको मिलाकर एक फोल्डर बनाकर उसको नाम दे सकता हूँ, ठीक है। तो ये ऑप्शन से और मोर पर जाओगे तो और भी देखिए आप क्लासीफाई कर सकते हो, प्रेफरेंसेस से क्लीन कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो, ये सब ऑप्शंस भी आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो बहुत अच्छा ऐप है, आप भी एक बार ट्राई करके देखिए, आपको ये 3D में मिल जाएगा। और देखिए आप गेस्चर भी लगा सकते हो, गेस्चर पर जाकर देखिए आप डबल टैप करने पर क्या ओपन होना चाहिए, ऊपर स्वाइप करने पर क्या ओपन होना चाहिए, नीचे स्वाइप करने पर क्या ओपन होना चाहिए, ठीक है। और दो लाइनों से, दो फिंगर्स से करने पर क्या ओपन होना चाहिए, सब लगा सकते हो। जैसे कि मैं डबल टैप पर जाता हूँ, डबल टैप पर जाकर मुझको क्या होना चाहिए, डबल टैप करने पर आप यहाँ से देखिए, यहाँ एप्लीकेशन पर जाकर डबल टैप पर मुझ मेरे पास देखिए जीमेल खुलना चाहिए, इस तरह मैं लगाता हूँ। लगाकर बाहर आ जाता हूँ। बाहर आने के बाद देखिए यहाँ मैं डबल टैप करता हूँ, यहाँ आकर देखिए जैसे यहाँ डबल टैप करते ही क्या होगा, जीमेल खुल जाएगा, ठीक है। इस तरह आप जो चाहे वो कर सकते हो, ठीक है। और देखिए आपको स्वाइप अप करने पर क्या होना चाहिए, स्वाइप डाउन करने पर क्या होना चाहिए, किसी ऐप को डिलीट करना तो डिलीट कर सकते हो, अनइंस्टॉल करना तो अनइंस्टॉल कर सकते हो यहाँ रिसेंट के बटन पर टैप करके, ठीक है। थीम्स चेंज कर सकते हो, बहुत सारे आपको थीम्स भी देखने के लिए मिलेंगे। देखिए आप फीचर थीम पर जाओगे ना तो देखिए बहुत सारे फीचर थीम भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो बहुत अच्छा launcher है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चाहते हो तो वहाँ से इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो TSF launcher है इसका नाम। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन प्रेस करिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, गूगल प्ले के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए इस वीडियो को शेयर करिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना मत भूलिए। Thank you.